आज मैं आपको विंडोज़ 10 restart करने की shortcut key बताऊंगा। तो वो shortcut key है Ctrl+Alt+Delete। तो मैं आपको विंडोज़ 10 restart करके बताता हूँ। laptop restart करने की shortcut key है Ctrl+Alt+Delete। तो मैं Ctrl+Alt+Delete, उसके बाद आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा। यहाँ पर आपको जो है, यहाँ पर नीचे कॉर्नर में पावर का बटन आपको दिखाई देगा। इस पर आकर के आपको क्लिक करना है और फिर restart पर क्लिक कर देना है। restart पर मैं क्लिक कर दूंगा तो आप देख सकते हैं laptop restart हो रहा।